कि आप रेडी है बिजनिस स्टार्ट करने के लिए कैसे पता चलेगा एक रात में मालेजी कि सिर्फ शंकर भुले नाश अपने में आए आपको बोलें कि बेटा कल से तु जॉब छोड़के बिजनिस करना शुरू कर रहे और आप शुरू करतीजेगा या फिर आप कुछ महीने एक दो मेने की प्लानिंग करेंगे कहीं पर कुछ लेंगे और बिजनिस शुरू कर देंगे और अपनी सारी जमापूंजी या अपने एसेट को बेज कर बिजनिस में लगा देंगे और 90% chances है कि आप बिजनेस में फेल जाए तो कैसे स्टार्ट करें? तो चलिए, हम बात करते हैं एक story से जी हाँ, एक story से सुरू करते है माल दिजिए कि आप अभी-अभी किसोरा वस्ता में गए है या आपके बेटे हैं, या हो सकता है कि आप जाने वाले हैं, किस रुस्ता में गया है तो आपने तेंथ कर लिया, तेंथ तक कोई रुकावर ने तेंथ अराम से आप अपना इसकोरिशन को complete कीजिए तेंथ के बाद आप 12 कि आपको decide करना है और अभी मार्केट में बहुत सारे बड़े-बड़े इंस्चूट्स हैं, बड़े-बड़े बड़े बिपस ली जा रहे हैं कि IPS के लिए, UPC करे, जॉब, सकारी जॉब लें तो आपने किया कि, आपने सोचा कि मैं गॉर्मन जॉब की preparation करूंगा और गॉर्मन जॉब, NEET का या फिर बहुत सारे IIM का जो भी बड़े-बड़े जो ट्रेनिंग इस्चूट्स हैं, बड़े-बड़े जो colleges हैं, उनकी त्यारी करूंगा और मैं उस college में 12 के बाद admission हूँ, बहुत अच्छा बाद, बड़ प्रब्लम ही है कि आप अगर NEET के त्यारी कर रहे हैं, अगर आप टेम के त्यारी कर रहे हैं, या IT के त्यारी कर रहे हैं, तो क्या लगता है, कि कितना percent students pass होते हैं, हमें लगता है कि एक परसेंट भी, एक दो परसेंट का आकड़ा भी नहीं, जितना application आते हैं, और जितनी pass होते हैं, मतला कि आपने आपको प्रपरे कर लिया, उस वीर का हिस्सा बनने के लिए, जहाँ एक छोटा सा दवार है, लाखों का वीर है, और कुछ बंदे ही उस heat को लांग के अंदर जाते हैं, मैं आपको का admission नहीं हुआ, तो आपका backup क्या है, क्योंकि आप जो admission लेने के लिए पढ़ने जा रहे हैं, वो प्रहाई सिर्फ admissions की इंटरेंस तक ही काम आएगा, उसके बाद किसी कम टीम जाका बुली है, कि मेरी math बहुत अच्छा है, मैंने math 95% number लाया हो, मुझे job दे दे, तो बहुत स admissions से बगरा हैं, उनको जोड़ गे, क्योंकि companies आपकी math का क्या गरे, company को चाहिए skills, कि आप उस math से company को क्या कमा के दोगे, ये skills होनी चाहिए, so think about the backup plan, तो मैं यहाँ पर बात करता हूँ, कि आप government job के तरफ नहीं जा रहे हैं, और आप backup plan के तरफ बाते हैं, backup plan में क्या गरे, 12 12 कीजिए, 12 करने के बाद, 12 कीजिए, 12 करते समय है, शुरू करते हैं, 12 से आप कर रहे हैं था, आपकी उमर जो है, 17 साल होगी, 17 साल से 19 साल के बीच में आपने क्या किया, अपना 12 किया, 12 ने प्रहाई किया, लेकिन आप समझ सकते हैं कि schooling और tuition करने के बाद भी आपके बाद 2 3 गंटे या 4 गंटे का टाइम बचता है, जिसमें आप मस्ती करते हैं, वीडियो देखते हैं, मेरी वीडियो देखते हैं, और बाकिर यह करते हैं, उत 3-4 गंटे को यूज कीजिए, money earn करने के लिए, money earn करने के बहुत सारी तरीके हो सकते हैं, घर पे बैठे आप कर सकते हैं आप इसे चीज को चूच के लिए जहां पे आपको कुछ पैसे भी आए और आपकी इसकिल्स भी आए जी हाँ, जैसर कि आपने एक रिपैरिंग के लिए, एक रिपैरिंग मानेजा एलेक्टॉनिक्स रिपैरिंग के दुकान में आपने एज़ हेलफर ज्याइन कर लिया, तो दो चीज़े होगी, आपको एलेक्टॉनिक्स की नॉलेज हो जाएगी, और दूसरा कुछ पैसे बच माले जै कि आप डेली या महीले का Careful of तीनहिजार उप शूटे मिटे काम कर से क्या कि आप तो तो पिप्टी परसेंट मतलब की पंदरह सुरूर पे आपको मिच्छल फंड में इन्वेस्ट कर देना है तो आपने क्या किया आपने लगाया तो नब्य हजार रुपे आपने इन्वेस्ट किया लेकिन एक कई गुना कम से कम अगर हम बात करें अगर इसकी अगर हमें करते हैं लागाते हैं इसका मिच्छ वैलू का और अच्छ फैन्ड बारा से 15% परसेंट का इंट्रेस्ट देटें तो पंदरह परसेंट मानगे चलते हैं तो हम लेते हैं यहां पर एंपरेंट यार्ली डिवायर बाइट्वाइड वैल और हमने एंपी सब्सक्राइब करने के साथ आपके पास एक कैपिटल है जो कि आपकी अपनी है जिसको आपने से लेके बीच में आर्ण किया है अब बोलेंगे सर मेरी फैमिली बहुत रिच है मेरे पापा कॉमिन एपलोई है मेरे पापा कितना वरा बिच्छेंस है फिर मैं क्यों जॉब करो यहां से बात पैसे की नहीं हो रही है कि यहां पर बात हो रही हो है कि जो चीज में इस नहीं नहीं चीज को phenlic आimeद ऐए स्किल्स के बाद आप जो है अगर आप अपने शॉप में या पने पापा फैमिली में जाते हैं तो प्रॉलम क्या होगी वहां पर गल्तिया करने से क्या होगा लॉस्किसकी होगी आपकी अपनी होगी कि इसी और के यहां काम किजिए किसी और गल्य कीजिये किसी और किषय की और लॉस्स की और उतर्जूरें डुर्शी पिमली सेब दो आप गसे और जाएंस यहां जाएन और आपके पर अपने यहां को उतर्स चुकिंगे सो गेजैशन आपके कंप्लीट हो चुकी है आपके पास असेर्स है अब मैंने बनुआ है कि अब तीन र्रुप आदा बनुख और तीन लाग रुपय से लिजिये और तीन लाग रुपय और बीजोस्यों तीन लाग से कोई बिजनस स्रूम कुछ आपके सब्सक्राइब कर लें उसी सेक्टर का आपके पास एक अच्छा आ चुका है एक्प्रियेंज इंट्रेस्ट तो डिप्लोमा और कर लीजिए और पर आप उसी सेक्टर के कंपनी में काम आप आया आई टी आई कर लिया जो की दो साल का होता है आपके पास क्या हो गया गया अब जिस सेक्टर में जॉब कर रहे हैं उसी सेक्टर की डिजियेगा घ्यान लखेगे अगर नहीं है तो सेक्टर चेंज कीजिए आपके आस पास लोकल में जो मिल जाए से आप डिजल मेकेनिकल करना चाहते हैं या आप एक्टॉर्णिस करना चाहते हैं हर लेकर छोटे बड़ी दुकान आपको मिल जाएंगे सबीस इंटर फैक्टिव अगरा मिल जाएंगे वहां काम गर्सित है और उसी टेक्निकल स्किल्स आप सिस्टर में और से कंप्टॉटर से कीजिए सॉफ्टर डिजाइनिंग आए विपसाइट डिजाइनिंग है जो भी आपने किया है उसी से लेटेड आपके यहां पर या तो वर्क्वों करना है या फिर आपको किसी के आपको करना है आपको जॉब में दिलाता है आपके स्किल्स आपको जॉब करने का है ही नहीं जॉब को आप अपने बिजिनेस की अपने स्टाटप की सिरी की तरह यूज करने वाले हैं तो दो साल आप ने किया अब दो साल करने के बाद आप यहां पे पंद्रसों के जिए आप जो है दो साल लेते हैं तो इसमें हमारा 24 महीन है तो तेन टेंटें ओन फॉर्टी यहां पर आपको तीन लाग चोहतर हजार के गेन कैपिटल गेन हो रहा है अब यहां पे हम आगे बढ़ते हैं अब आपको करनी है कम से कम तीन से पान साल की जौब जी हां तीन साल से पान साल की जौब आपको करनी है और एवरेज सेलली मान लेजिए कि आपके सेलली 25,000 तो होगी अब यहां पे एक छोटी सी दिक्टत आ गए क्योंकि अभी आप 50% पैसा जमा कर रहा है 50% पैसा इधर अपना फर्चा करते हैं तो आप जैसे आप जौब पकरेंगे आपकी फैमिली आपको खर्चा देने से मन करते हैं तो अब आप 50% इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं तो आप कोशिश करें कब से कम 30% अपनी सेलली का मंतली आप इन्वेस्ट कर दें जी हां इसमें मैचुल फंड में मतलब कि 7500 पान साल तक आप जो है उसको करें तब तक सेलली भी आपका हर महीने बढ़ेगी तेकि हम म सब्सक्राइब आपका नॉलेज आपका एक्सपियेंस में गेन हो रहा है और सब्सक्राइब कर रहे हैं और आपने आपको नॉलेजबल भी कर रहे हैं जौब कीजिए पांच साल जौब करने के बाद आप जो है आप अगर यहां पर अगर मैं वापस फ़र्मा लगाऊं तो ए वह हमारा हो जाता है पंदरा परसेंटी लेकर चलते हैं पंदरा परसेंट डिवाइड वाइड ट्रूएल नपियार हमारा हो जाता है 60 और पी एमक् इसको हम रेट लेते हैं पंदरा परसेंट यर्ली और यहां हम एंपियार परसेंट डिवाइड वेल और नपियार मालेजिए 60 और पी एमटी नहीं है प्रजेंट वेल तो इसको तो बंद कर दिया ना अबना सिदा है तो सात लाक्त नवासी हिजाब एपिया वह आपका बन चुका है 6 लाक आपका एमन चुका है मतलब कि आपके पास 14-15 लाक रुपे की कैपिटल हो चुका है 12 लाक रुपे की कैपिटल हो चुका है 5 सल बार तो आपको क्या करना है आपको सोचना है बिजनेस करना है क्यों तो कि आपके पास आपका पालिफिकेशन गिरिजुट आपके पास क्या है आपके पास experience है चीजों की समझ है मार्केट की समझ है और हर एक चीज को समझते हैं क्योंकि उसके जॉब कर रखे हैं करीब अच्छा का साब का जो है दस साब के आसपास का experience हो चुका है लेकिन क्या है कि बारा लाख रुपे जो आपने जमा किये हैं आप अपनी मेहनत की कमायों बहुत लंबे टाइम से जमा की हुए हैं आप इसको लीजिएगा लेके बिजनेस से बैश जाएगा तो चांसे यहां पे होता है कि थर्टी सद्य परिंश चारज होगा कि आपका बिजनेस टूब जाए और आप बिजनेस के सांसा ढूबेगा आपका capital ढूबेगा आपका आथम्य सम्मान ढूबेगा आपका confidence जी हां आपका confidence ढूब जाएगा उसके बाद दूबारा बिजनेस करने के लिए ना आका मन करेगा ना आपके फैमली करेगी सिदे बोलेगा 25 जाएगा जोब कर रहा है जोब करो 25 से 30 85 से 40 जाएगा 50 जाएगा पच्पन जाएगा इसी को जॉब करो और इसी में तुम रहो इसलिए आप अपनी कैपिटल को लगा के तुरण जॉब करना नहीं करेंगे आप स्टार्ट करेंगे छोटे स्टर पर जैसे कि आपने एक प्रोड़क्ट सोचा कि बाई मैं एल्कॉनिक्स में हूँ तो मैं एक पं कि अपको आप इसको स्मॉल स्केल्स पर चलाना है मतलब कि आप जुह है इसका प्रोडक्शन अपने गैरेज के अंदर में अपने बैक आट के अंदर में या अपने कवार खाने के अंदर में सुरूग है जी हैं एक दो इम्पलूई के सांग या हम मैं तो बुलूँगा कि नहीं आप सुब्ध वार के वाद निकालके पंके को बना क्योंकि आप मालिज उल्व अलेक्ट्रॉनिक्स से हैं एलेक्रिकल से हैं अपने लंबे टाइप से काम किया है तो बंकों को बनाना अब बर्थे कुछ आता है आप कवार से पंके का बॉर्डी उठाएंगे पत्ति वहाव में प्रॉफिट होना चाहिए सुरात में और आप पंखा बनाएंगे और पंखे आप बनाने के बाद ऊप्स मिगी और आ आप सुवा घाते समयं अफिस आते समय दुकान से बिजिट करेंगे दुकान वाले को पंखे दिखाएंगे छो पंखे को बेचने का को使is क्र वा लेकिं हाँ देली मान लिजिए महीने में आप 30 नहीं मान लेजिए कि 20 पंका ही बेज देते हैं ठीक है तो साल में आपने बेचा 340 और आप इसको चलाएं पांच साल तक चार सो कस्तमर्स जो आपकी पंके को यूज कर चुके हैं आपके पास रहें ठीक है और दूसरी चीज है कि दीरे दीरे आप अपने प्रोडेक्शन अपने सेल्स अपने सर्विसस से होने बाले जो ट्राइल्स हैं जो कमियां हैं उसको दूर कर देंगे दूर करने के बाद तब तक आपका बेल्थ भी जो है बर जाएगा क्योंकि आप वह जो इसमें 30% आप अभी तक बंद नहीं किये हैं और इसको चला रहे हैं अब मैं इसको बढ़ा देता हूं तीन साल माले कम से तीन साल आपने चलाया तो 36 मेने दिसमें 36 मेने प्लस कर देता हूं तो आपके पास जो है यह आपका 13,00,000 अल्लेडी हो चुका है तिरा लाख और लेडी हो चुका है आपके पास टोटल 21 लाख का पैकेज है आपके पास 21 लाख है और आपकी बिजने से चल रही है और आपकी फैमिली इसको देख रही है कि बंदा भुनहार है बंदे के पास एक्स्प्रियेंस हो गया विल्ट हो गया और बिजनेस दम पे खरा करका है तो आपके पापा अपनी जमा फुची निगाले का आपको दे सकते हैं कोई पॉपर्टी को गिरवी करके दे सकते हैं बैं है कि आप शुरू हो चुके हैं एक एंटर्फियेंट बंदने की रहा पे अब हर कोई आएगा अपना पैसा लेकर आपके पास भाई ले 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 लगा मुझे अपने अपने शेडिंग दे ले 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 और आपके पास खुद का भी बेंद होगा आपकी फैमिली सप पूर्ट कर रही है और आपका बिजनेस कई गुना दौना शुरू कर जाएगा और आप आगे चलकि एक बिजनेसमैन बन जाएंगे जो कि आप जन्याइट करेंगे एक जॉब या है कई सारे लोगों की जॉब मार्केट जुए कर देंगे आपके अंदर बंदे काम कर रहे ह होंगे आप किसी में और मतलब कि अरृम्मेंट का हिस्सा twitter को मैं होंगे जो ऑप comment का हिस्सा नहीं ऊथिये थे और measurement का हिस्साइब का इस वाहर होंगे को Goldman से पैसा लें गें तो पैसा तेंगे आप किसी से जॉब नहीं लेंगे, आपको सस्पेंड होने का चक्कर नहीं रहेगा, आपको जॉब छुटने का चक्कर नहीं रहेगा, आपके सेलरी नहीं आएगी तो उसकी चक्कर नहीं रहेगा, क्या लगता है कि सरकारी को सेलरी हर में नहीं मिल जाती है, नहीं, हर स्टेट की नहीं जैसे कि पैसा कमता है सबसे पहले सकारी मुलाजिमों की पैसा सेलरी को रोग देता है वो सब का जंजर पी रहेगा क्योंकि आप खुद यहां दे रहे हैं आपने दम जर से मतलब कि आपने बीज डाला पौधे को सीचा बड़ा किया एक विसाल पेर बन चुका है और आपको किसी विसाल पेर को खाना बड़ी मुश्किल से होता है मतलब कि जो बिजनेस एक दम बेसिक से सुरूप की गई है कस्तुमर पर पकर है उसकी उसको खाना को बराएंगे देन दिरे थे कस्तुमर्स की सब्सक्राइंगे शुरू आपने पर द्यान देंगे प्रॉफिट पर द्यान नहीं देंगे चोटे बनाएए अपने अंसे बनाएए पार्ट टाइम में बनाएए जिससे आपकी फैमिली आपकी लाइफ स्ट्रॉगल नहीं और आप आगे के तरफ बढ़ते भी जाएंगे और आप ख़रा करेंगे एक बिजनेस जो कि आने बाले आपके बच्चों के लिए सबक होगा और बच्चों के लिए उस सारी मेहनत नहीं करी पड़ेगी जो आप ने किया सुरू हो जाइए और सब कुछ चीज को मैनेज करने के लिए जरूरी है कंप्यूटर स्किल्स की कंप्यूटर में एक्सल की अगरे एक्सल सीखना है तो मुझे कॉल कर सकते हैं थैंक यू